हेलो फ्रेरेंड्स वेल्कम बैक टो किंजास किचन उमीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे आज फिल से एक न्यू रेसिपी लेकर आया हूँ आप सब के लिए जो किये मिक्स वेच विद पूरी और इसको पूरी भाजी भी बोलते हैं और यह जो रेसिपी है यह महराश्रा की बहुत ही फेमस रेसिपी है यह हर घर में बनाई जाती है और यह जो रेसिपी है मम्मा ने मम्मा के स्टाइल में बना कर बताया है आप भी इसे ज़रूर ड्राइ करिए चलिए अब हम इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं दो से तीन बैगन ले लेना है उसको अच्छे से कट कर लेना है उसके बाद दो टमाटे फिर हरी मेट्स, गोधमीर, प्यास, आलू और आदा, कद्दू लेना है और उसी के साथ साथ कड़ी पत्ड़ी और उसी के साथ साथ आपको लेना है दो चम्मच कश्मीरी लालमेट, अल्दी, नमक स्वात अनुसार और जीरा लेना है और तिल चार से पाच टेबल स्पून लेना है आप आपके हिसाफ से भी ले सकते हैं और नेक्स्ट आपको जो करना है एक कड़ाई के अंदर दो टेबल स्पून ओईल लेना है उसको अच्छा गरम करने के बाद उसके अंदर आलू आपको डाल देना है कुछ इस तरीके से जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं और आलू को अच्छे से फ्राई कर लेना है और उसके बाद उसको लिकाल लेना है जिसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं और उसके बाद नेक्स्ट आपको जीरा आट करना है उसी तेल के अंदर और उसी के साथ साथ कड़ी पत्ता भी आट करना है और अगर आप 15 चैनल पर नवे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबाना ना भूलिए उसी के साथ साथ आपको उसी तेल में प्यास भी आट करना है जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि यह नीचे लगेना और जलेना और उसी के साथ साथ हमें इसमें एक चम्मा चद्रक लेसन भी आट करना है पेस्ट और उसको अच्छे से मिक्स करते रहे ना जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं और यह बहुती delicious recipe है यह must try recipe है यह आप हमारे style में भी try करके देखिए या आपको बहुत अच्छी लगेंगी इसके बाद next आपको इसमें जो add करना है वो नमक स्वाद अनुसार हल्दी और लाल मिर्च कश्मीरी लाल मिर्च और आप बैगन जो है वो आपको धो लेना है अच् अभी next आपको इसमें add करना है टामाटर और उसके बाद बैगन और उसको अच्छी से mix करना है जैसा कि आप देख सकते है कुछ इस तरीखे से आपको mix करना है नीचे नहीं लगने देना है और उसके अंदर आपको पानी भी आड़ करना है आदा गलास आपको उसमें पानी भी आड़ करना है और कुछ इस तरीखे से आपको उसको continue मिलाते रहना है और उसके बाद नेक्स आपको तिल इसमें आड़ करना है और ये जो बैगन की जो टिप्स मैंने बताया है ममा ने अभी में को बोला है कि ये जो न्यू बिगिनर लोग रहते हैं उनके लिए है और उसी के साथ साथ नेक्स इसमें हम आलू भी आड़ कर देंगे जो हमने पहले तल लिया था और जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसमें मिर्ची भी आड़ किया है मिर्ची भी आड़ किया है और उसी के साथ साथ थोटा फ्लीवर के लिए हरा धन्या भी अड़ कर लिया है और अगर आप तीखा खाना पसंद करते हो तो आप यह हरी मिर्ची को छोटा छोटा स्लाइस में कट करके या जादी कॉंटिटी में भी दाल सकते है और यह आप देख सकते हैं कि हमारे वेज मिक्स और पूरी भाजी बनकर तयार है पूरी की जो रेसिपी हो पहले से ही चैनल पर अप्लोडेट है आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं चलिए फ्रेंड्स यह रेसिपी ज़रूर ट्राइ करिए और हमें भी बताईए अगर आप किन्जास चैनल पर नवे हो तो इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब और बैल आइकन दबाना ना भूलिए और इस वीडियो क को जादा से जादा शेयर की दिए चलिए फ्रेंड्स अलाहाफिस बाइबाय मिलते हैं नेक्स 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 नेक्स